स्वागत आपका Aj Fantasy में। आज अपन बात करेंगे वुमेन wipl के पहले मैच के बारे में। जी हाँ दोस्तों, मुंबई और दिल्ली के बीच होने वाला है पहला मैच। जानेंगे इसमें कैसी रहेगी pitch report, क्या है वेन्यू स्टेट्स, प्लेयर के स्टेट्स क्या है, सब कुछ आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। साथ में बताने वाला हूँ मेगा ग्रैंड लीग के लिए बेहतरीन ट्रंप प्लेयर और किस प्रकार से आपको टीम कॉम्बिनेशन बनाना है, सब कुछ आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो सारी चीजें आपके लिए इस वीडियो में, जिनसे कि आप एक बेहतरीन टीम बना सकते हो और जी हाँ, पहले ही मैच से आप विन कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही शानदार ये मैच आपके लिए रहने वाला है। आपको बहुत से स्टार खिलाड़ी यहाँ पे खेलते हुए नजर आने वाले हैं, लेकिन स्टार प्लेयर में से भी किस प्रकार से आपको प्लेयर्स को चुनना है, सीवीसी किसे रखना है और कितने लोअर सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर आपको लेने हैं और कौन से हाई परसेंट प्लेयर पे रिस्क लेना है, सब कुछ बताऊंगा। यहाँ देखो टोटल आठ मैच हुए हैं। M Chinaswamy स्टेडियम बेंगलुरु में खेला जाएगा ये मैच। ग्राउंड छोटा है और वुमेन्स के मैच में तो बाउंड्री वैसे भी छोटी रहती है, ठीक है। आठ मैच खेले गए, चार बार बैट फर्स्ट ने जीता है, चार बार जीता है बैट सेकंड ने, तो ज्यादा अंतर नहीं है। चेंज करो या टीम, बैट फर्स्ट करो, दोनों बराबर रहने वाले। बाकी एवरेज स्कोर फर्स्ट इनिंग का देखें तो एक सौ तैंतीस है, हाईएस्ट यहाँ पे एक सौ तिरसठ है और लोएस्ट है निन्यानवे। लेकिन देखो वुमेन्स के मैच इतने ज्यादा इस वेन्यू पे हुए नहीं है, इस वजह से आपको स्कोरिंग कम दिखेगी, वो भी इंटरनेशनल मैच है। लेकिन ये है भाई wipl का मैच, तो यहाँ पे आपको बढ़िया बैटिंग पिच दिखने वाली है पहले मैच में, ठीक है। और जो इंस्टेंट टॉस के टाइम पे जो pitch report आएगी, अगर आपको उसको जानना है, जो कि आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है Telegram Channel का, तो वहां से आप ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। टेलीग्राम ज्वाइन करने के बहुत से फायदा आपको होंगे। क्या होंगे कि लाइनअप जो भी आएगी उसके अकॉर्डिंग मैं बताऊंगा किस प्रकार से आपको प्लेयर्स को अपनी टीम में रखना है, कौन से प्लेयर को सीवीसी रखना है, बाकी pitch report कैसे रहने वाले, कितने रन बनने वाले, सब कुछ बताऊंगा। यहाँ देखो जो मैच हुए वो इंटरनेशनल मैच है, तो ज्यादा आपको आइडिया लगेगा नहीं, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूं आपको जो मैच यहाँ पे हुए हैं। श्रीलंका वुमेन एक सौ चौदह पे सात, जिसको साउथ अफ्रीका की वुमेन चेज नहीं कर पाती है, ठीक है। सात विकेट पेसर को मिलता है, पांच विकेट मिलता है स्पिनर को। तो काफी पुराने मैच है वैसे तो। साउथ अफ्रीका निन्यानवे पे ऑल आउट हो रही है, न्यूजीलैंड की टीम चेज कर रही है, छह विकेट पेसर को मिल रहे हैं, सात विकेट मिलते हैं स्पिनर को। इंग्लैंड एक सौ तिरपन पे सात, बांग्लादेश की टीम चेज नहीं कर पाती है, सात विकेट पेसर को मिलते हैं, छह विकेट मिलते हैं स्पिनर को। भारतीय टीम ने एक सौ तिरसठ बनाए थे पांच विकेट के नुकसान पे, जिसको बांग्लादेश की टीम चेज नहीं कर पाती है, और स्पिनर निकालते हैं नौ विकेट। तो भाई सब वुमेन्स क्रिकेट में स्पिनर्स का रोल रहने वाला है, चाहे पिच थोड़ी सपोर्ट करो चाहे ना करो, ठीक है। तो स्पिनर्स तो आपको रखने हैं, वो कौन से स्पिनर है, ज्यादातर बैटिंग ऑलराउंडर से भी स्पिनर्स आपको दिखेंगे, उनको भी आपको रखना है, पेसर भी रखना है, किस प्रकार से टीम बनानी है वो सब कुछ आपको बताऊंगा मैं वीडियो में। यहाँ देखो आप, तीन टी ट्वेंटी मैच हुए दोनों टीमों के बीच, लास्ट टाइम की विनर है मुंबई और दो मैच इनको भी हरा चुकी है तीन में से, और एक बार जीती है दिल्ली की टीम। तो भाई काफी रोमांचक ये मैच रहने वाला है, दोनों टीमें स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है। यहाँ देखो मुंबई की जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन रहने वाली है, हेली मैथ्यूज के साथ ओपन करेगी भाटिया, उसके बाद एन सीवर ब्रांट, हरमनप्रीत कौर, अमीला केर, पूजा वस्त्राकर, अमनजीत कौर, एच काजी इस्माइली नजर आएगी आपको, जे काल्टा और सोफिया सॉरी साइका इसाक आपको खेलते हुए नजर आएगी। अब ये टीम चेंज क्या कर सकती है भाई? आई वोंग लास्ट टाइम इनकी प्लेइंग इलेवन में खेल रहे थे, लेकिन सोफिया इस्माइली आने की वजह से हो सकता है सोफिया इस्माइली को इससे ऊपर प्रेफर किया जाए। बाकी चार्ली ट्रोन भी इनके पास अच्छा ऑप्शन है, लेकिन फॉरेनर प्लेयर चार ही खिला सकते हैं, तो उस हिसाब से इनको टीम कॉम्बिनेशन अपना रखना होगा। देखो बाकी जो भी चेंज होते हैं मैच रिलेटेड सभी अपडेट आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है Telegram Channel का। यहाँ देखो आप हेली मैथ्यूज बत्तीस प्लस जीरो, छियालीस एक विकेट, उनचालीस एक विकेट, चौदह प्लस जीरो, सत्रह रन, दो विकेट। भाई मस्ट पिक प्लेयर है, ना केवल एज ए प्लेयर बाकी सीवीसी भी बहुत ही शानदार ये वुमेन्स आईपीएल में लास्ट टाइम भी बहुत ही अच्छा इसका परफॉर्मेंस था। आगे बताऊंगा मैं आपको, इनके अगेंस्ट भी परफॉर्मेंस बताऊंगा, लास्ट सीजन का परफॉर्मेंस भी बताऊंगा, सब कुछ आपको इस वीडियो मिलने वाला है। तो ध्यान से आपको वीडियो को पूरा देखना है, आप पक्का विन करने वाले हो, ये गारंटी मेरी है। तो भाई हेली मैथ्यूज आपके लिए मस्ट पिक प्लेयर है, सीवीसी की बहुत ही अच्छी पिक रहने वाली है। इनके जो पांच या छह मैच जितने भी में ये आपको कैप्टन आती हुई नजर आएगी, ठीक है। भाटिया को देखो पंद्रह एक सॉरी पंद्रह के बाद पांच एक उनचास चौदह और छह, भाई बैटिंग में एक में अच्छे रन बने, लेकिन जो सबसे अच्छा ऑप्शन आपके लिए विकेट कीपिंग में वो यस्तिका भाटिया है। तो चाहो तो आप दोनों ओपनर अपनी टीम में फिक्स करके चल सकते हो, ठीक है। ब्रंट को देखो आप चौबीस रन एक विकेट, बत्तीस एक विकेट, छत्तीस प्लस दो विकेट, स्वतंत्र एक विकेट, सोलह प्लस एक विकेट, भाई कमाल के फॉर्म है। एंड सिवर ब्रंट और हेली मैथ्यूज भाई मुंबई की तरफ से कैप्टनसी की बहुत ही अच्छी ऑप्शन आपके लिए इस गेम में रहने वाली है। दोनों ही प्लेयर फॉर्म में और दोनों ही ऑलराउंडर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। बात करते हैं हरमनप्रीत कौर कैप्टन, भाई नौ पांच तीन छह तीन, भाई फॉर्म अच्छा नहीं रहा है, लेकिन नया टूर्नामेंट है तो हो सकता है यहाँ पे परफॉर्मेंस अच्छा आ जाए वुमेन आईपीएल में, ठीक है। वैसे इंटरनेशनल में इसका जो परफॉर्मेंस है वो थोड़ा सा डिप रहा है पिछले कुछ दिनों में, तो ये देखते हुए आप इस पे चांस भी ले सकते हो, लोग खूब लेकर आने वाले इसको अपनी टीम में, मिनी जीएल में भी, ठीक है। अमीला केर तिहत्तर दो विकेट, अड़तालीस दो विकेट, पैंतीस प्लस जीरो, चौंतीस प्लस एक, चौदह प्लस दो, भाई हो सकता है अमीला केर को ऊपर भेज दे, हरमनप्रीत कौर खुद नीचे खिसक जाए, ठीक है। तो भाई जो ये तीनों फॉरेनर प्लेयर है इनके पास, हेली मैथ्यूज, ब्रंट और अमीला केर, मस्ट पिक प्लेयर रहने वाले, ठीक है। चाहो तो आप तीनों को अपनी टीम में लेकर जा सकते हो। बताऊंगा रिस्क किस पे लेना है। देखो वुमेन क्रिकेट में ज्यादा मुश्किल है नहीं टीम बनाना, एक या दो प्लेयर पे भी रिस्क लोगे तो भी चलेगा, ठीक है। पूजा वस्त्राकर आठ रन एक विकेट, चौदह एक विकेट, जीरो, नौ रन एक विकेट, दो विकेट, यानी बॉलिंग कमाल की चल रही है भाई। पूजा वस्त्राकर की बैटिंग भी अच्छी कर लेती है और हार्ड हिटर बैटर है, तो इसको ऊपर भी भेजा जाता है। इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए रह सकती है भारतीय टीम की तरफ से, मुंबई की टीम की तरफ से, सॉरी। अमनजीत कौर चार प्लस जीरो, तीन रन दो विकेट, एक विकेट, चार प्लस जीरो, सत्रह। भाई अमनजीत कौर को एज ए ट्रम्प प्लेयर आप मेगा जीएल के लिए ट्राई कर सकते हो, अच्छी प्लेयर है। देखो पिछले सीजन इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं था, लेकिन जो इस एक साल में जो अंतर आया इसकी परफॉर्मेंस में वो आपको दिखेगा। क्यों दिखेगा? क्योंकि इंटरनेशनल मैच खूब खेले। एच काजी कोई काम की प्लेयर है नहीं भाई, आसानी से ड्रॉप करो। इस्माइली दो विकेट, जीरो, एक विकेट, दो विकेट और एक विकेट, इसने अच्छे विकेट निकाले हैं भाई। साउथ अफ्रीका की पेस बॉलर है।
इसके अलावा जय कलिता को देखो आप, जीरो जीरो एक विकेट और जीरो विकेट। भाई हालांकि ओपन डेथ में बॉलिंग करती है, ट्राई कर सकते हो। साइका इसाक को देखो आप, जीरो एक विकेट एक विकेट तीन विकेट और जीरो विकेट। भाई साइका इसाक इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए बनेगी। लास्ट टाइम बहुत ही अच्छी गेंदबाजी साइका इसाक ने वुमेन आईपीएल में की थी। इसके अलावा आई वोंग खेलती है तो देख लेना भाई, ग्यारह प्लस जीरो दो रन एक विकेट, पैंतीस रन एक विकेट, अट्ठाईस रन प्लस दो विकेट, अच्छे परफॉर्मेंस इसके। चार्ली ट्रोन को देख लो, छब्बीस एक विकेट, दस प्लस जीरो सैंतीस एक विकेट, ग्यारह एक विकेट। लेकिन फॉरेनर प्लेयर ये सीमित ही खिला सकते हैं, सारे प्लेयर शायद नहीं खेलेंगे। यहाँ देखो बात करते हैं इनके हेड टू हेड रिकॉर्ड और वेन्यू रिकॉर्ड। देखो वेन्यू पे कुछ प्लेयर के डाटा है, ठीक है, क्योंकि ज्यादा मैच यहाँ पे हुए नहीं है वुमेन्स के, ठीक है, वो भी इंटरनेशनल मैच के डाटा है, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। बाकी लास्ट ईयर की स्टेट्स भी आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ देखो आप हेली मैच तीन मैच अगेंस्ट खेली, ये अगेंस्ट की बात हो रही है, साठ रन बनाए, सात विकेट निकाले, यानी तीन मैचों में सात विकेट नहीं, हर मैच में डबल विकेट प्लस रन का भी एडवांटेज, इंपॉर्टेंट पिक फिर से रहने वाली है। वेन्यू सॉरी लास्ट सीजन जो परफॉर्मेंस था, दस मैचों में दो सौ इकहत्तर रन प्लस सोलह विकेट इसने टूर्नामेंट में चटकाए थे, तीस की एवरेज से खेली थी। इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहने वाली है, कैप्टन वाइस कैप्टन की सबसे सेफ पिक है। भाटिया तीन मैचों में छियालीस रन पंद्रह की औसत, वेन्यू सॉरी वेन्यू इसका है नहीं। लास्ट ईयर में दस मैचों में दो सौ चौदह रन बनाए, इक्कीस की औसत है। ब्रंट को देखो तीन मैचों में तिरासी रन है, वेन्यू पे एक मैच खेल चुकी है जिसको में सत्ताईस रन इसने बैटिंग से बनाए, इंग्लैंड वुमेन्स की तरफ से ये मैच में खेली थी, ठीक है। यहाँ देखो लास्ट सीजन का जो परफॉर्मेंस है, दस मैचों में तीन सौ बत्तीस रन प्लस दस विकेट है, छियासठ की औसत है। इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाली है आपके लिए। लास्ट सीजन भी कमाल का फॉर्म रहा था इसका और हेली मैथ्यूज का, ठीक है। अमीला केयर तीन मैचों में दो विकेट है, बाकी दस मैच खेले थे लास्ट सीजन, एक सौ उनचास रन प्लस पंद्रह विकेट चटकाए। तो भाई ये जो फॉरेनर प्लेयर है बहुत ही क्लास प्लेयर है तीनों के तीनों मुंबई के पास, इसलिए मुंबई लास्ट सीजन जीती भी थी, इस सीजन भी तगड़ी टीम रहने वाली है, तो इन प्लेयर को आपको अपनी टीम में लेकर ही चलना है। हरमनप्रीत कौर के तीन मैच में इकहत्तर है, पैंतीस का एवरेज है, बाकी वेन्यू पे पांच मैच खेलने का अनुभव है। हरमनप्रीत कौर को अट्ठानवे रन बनाए, उन्नीस की औसत है। लास्ट सीजन दस मैचों में दो सौ इक्यासी रन बनाए थे, चालीस की एवरेज है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, फॉर्म में जरूर पिछले कुछ टाइम से नहीं दिखी है, लेकिन इस मैच में फॉर्म भी आ सकती है भाई। अमनजीत कौर एक मैच में उन्नीस वेन्यू पे दस मैच खेले थे, इसमें केवल चौबीस रन थे, यानी कि बैटिंग नहीं आती थी ज्यादातर बार तो, क्योंकि इनका टॉप ऑर्डर इतना स्ट्रॉन्ग है। इस सीजन इसको बॉलिंग अच्छी खासी मिलने वाली है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए अमनजीत कौर रह सकती है। साइका इसाक को देखो आप, तीन मैचों में तीन विकेट है, लास्ट टाइम दस मैचों में पंद्रह विकेट लिया था लास्ट सीजन इसने, यानी अच्छे विकेट निकाले थे, इसलिए बोल रहा हूँ साइका इसाक ने स्टार्टिंग के मैचों में खूब, खूब अच्छा परफॉर्मेंस किया था लास्ट टाइम भी, इस बार भी इंपॉर्टेंट रहेगी। सोफिया इस्माइली दो मैचों में तीन विकेट है, आई वोंग तीन मैचों में छह विकेट है, लास्ट सीजन दस मैचों में पंद्रह विकेट चटकाए थे, प्लस रन भी बनाने का एडवांटेज है, लेकिन देखते हैं सोफिया इस्माइल या आई वोंग किसके साथ ये टीम स्टार्ट करती है। पूजा वस्त्राकर सात मैचों में इकहत्तर रन दो विकेट, और इसके अलावा लास्ट सीजन भी सॉरी इसका लास्ट सीजन का परफॉर्मेंस है ये, ठीक है, ये हेड टू हेड का नहीं है, लास्ट सीजन का परफॉर्मेंस है पूजा वस्त्राकर का।
बात करते हैं दिल्ली की जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन रहने वाली है भाई, माई एम लेनिंग के साथ ओपन करेगी शेफाली वर्मा, उसके बाद Capsey, Jemimah Rodrigues, Marizanne Kapp, Jess Jonassen, Tamannaah Bhatia, Shikha Pandey, M Mani Mani T Sadhu और आपको नजर आएगी राधा यादव। इसके अलावा सदरलैंड, अब देखते हैं भाई सदरलैंड को ये बाहर बिठाते हैं या फिर चेस जॉनसेना को ये बाहर बिठा, देखते हैं कौन सा फॉरेनर प्लेयर ये चेंज करते हैं। बाकी लेनिंग को देखो आप, बाईस नॉट आउट, बयासी, तीस, चार, चौसठ, भाई बहुत ही शानदार प्लेयर है। बहुत टाइम तक ऑस्ट्रेलिया की कैप्टन थी, अब इसने इंटरनेशनल मैचों से संन्यास जरूर लिया है, लेकिन परफॉर्मेंस बिग बैश में भी ठीक थी इसकी, इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए बन सकती है। शेफाली वर्मा छह एक चौसठ एक छब्बीस, तो भाई बीच बीच में परफॉर्मेंस थोड़ा डिप होता है, लेकिन वुमेन आईपीएल लास्ट सीजन बहुत ही अच्छा रहा था, आंकड़े भी कमाल के आगे मैं बताऊंगा आपको। कैप्सी चौबीस तैंतालीस एक विकेट जीरो जीरो पच्चीस रन, इंपॉर्टेंट प्लेयर है एलिशा कैप्सी आपके लिए रह सकती है। जमीमा रोड्रिक्स को देखो आप, चौवालीस पच्चीस छह तेरह और दो, मिला जुला परफॉर्मेंस रहा है, लेकिन एक से दो कैच इसके पास मैच में जाते हैं, बाकी बीस से पच्चीस रन ये आपको करके दे सकते हैं, खास करके बैट फर्स्ट में ध्यान में रखना, बहुत ही अच्छी प्लेयर है। सिलेक्शन आपको कम दिखेगा, मरजानी कैप को आप ट्राई कर सकते हो, बाकी आप कैप्सी और शेफाली वर्मा में से एक पे रिस्क ले सकते हो। देखो वुमेन्स क्रिकेट में कम ही रिस्क बनेंगे, कौन से प्लेयर पे बनेंगे वो बताता जा रहा हूँ, आपको ध्यान से देखने की जरूरत है। मरजानी कैप बीस रन एक विकेट, पिचहत्तर प्लस जीरो पचास, पिचहत्तर तीन विकेट एक विकेट, भाई कमाल की फॉर्म है, ले लो टीम में, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। जॉन सेना नौ रन एक विकेट, पांच एक विकेट, एक विकेट, उनतीस प्लस चार विकेट, या तो ये खेलेगी या फिर सदरलैंड खेलेगी, ट्राई कर लेना, बहुत ही अच्छी पिक है दोनों ही प्लेयर। तमन्ना भाटिया कोई खास रोल देखो अभी तक तो बना है नहीं, क्योंकि बैटिंग आती है नहीं और कीपिंग से भी इतने पॉइंट कई बार नहीं बन पाते, क्योंकि उधर भाटिया के अच्छे पॉइंट और वो टीम भी स्ट्रॉन्ग है, तो उनके विकेट लेने के चांसेस भी थोड़े से ज्यादा नजर आ रहे हैं। तो भाई चाहो तो रिस्क, एक एक्स्ट्रा रिस्क जरूर ये हो जाएगा, बाकी ज्यादातर चांस है यस्तिका भाटिया की टॉप ऑर्डर में बैटिंग आती है तो वही कीपिंग से अच्छा ऑप्शन आपके लिए रहने वाली है। शिखा पांडे तीन विकेट, तीन विकेट, जीरो, दो विकेट, जीरो, सत्ताईस रन नोट आउट और विकेटलेस रही थी लास्ट गेम में। मणि को देखो भाई, दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, भाई कमाल की गेंदबाजी रही है पिछले कुछ मैचों में। इंपॉर्टेंट प्लेयर ऐसे रह सकते हैं, क्योंकि सारे स्टार प्लेयर के साथ आप जीएल नहीं जीत पाओगे, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। ये जो ट्रंप पिक रहने वाले हैं जिनका सिलेक्शन कम है लेकिन जिनका रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है, वो प्लेयर आपको जीएल में औरों से आगे लेकर जाएंगे। टी साधु जीरो जीरो चार विकेट जीरो जीरो, तो भाई विकेट इतने नहीं मिलते हैं, लेकिन अच्छी बॉलर है, बीच बीच में अच्छे विकेट निकाल जाती है। जो इमर्जिंग प्लेयर आ रहे हैं ना इस सीजन वुमेन्स में, वो भी आएंगे ड्रीम टीम के मेंबर, टेंशन मत करना, उनको आपको रखना ही रखना होगा। किस प्रकार से रखना होगा ये आगे सब कुछ पता पड़ जाएगा वीडियो में। यहाँ देखो आप राधा यादव जीरो जीरो जीरो, उसके बाद दो विकेट सत्ताईस रन प्लस एक विकेट, इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए बन सकती है।
सदरलैंड खेलती है तो लेना ही है भाई, अच्छी प्लेयर है। बात करते हैं इनके हेड टू हेड रिकॉर्ड और वेन्यू रिकॉर्ड और लास्ट ईयर की रिकॉर्ड की। मैक लेनिंग तीन मैचों में 110 बनाए थे, पचपन की औसत है, वेन्यू पे खेली नहीं है। बाकी लास्ट ईयर नौ मैचों में 345 रन थे भाई, उनचास की औसत थी। तो भाई कमाल के रन बनाती है, अच्छी प्लेयर है। शेफाली वर्मा तीन मैचों में छियालीस रन के अगेंस्ट नहीं चलती है भाई, इसलिए बोल रहा हूँ रिस्क ट्राई हो सकता है। बाकी वेन्यू पे नौ मैचों में दो सौ बावन रन है, इकतीस की औसत है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। कैप्सी तीन मैचों में चौवालीस रन, एक विकेट है, बाईस की औसत है, वेन्यू है नहीं इसका, ठीक है। लास्ट ईयर में आठ मैच खेल के एक सौ उनसठ रन बनाए, प्लस छह विकेट भी इसको मिले थे। जमीमा रोड्रिक्स दो मैचों में चौंतीस रन, सत्रह की औसत है, वो लास्ट ईयर नौ मैचों में 126 रन ही बना पाई थी। रन कम बनाए लेकिन अच्छी फील्डर है, तो पॉइंट और इस सीजन से थोड़ा इंप्रूव भी हुआ क्योंकि उस टाइम एकदम से यंग प्लेयर ही, अब थोड़ा अनुभव हो गया है, तो ऐसे प्लेयर इस बार आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सीजन रहने वाले हैं। मरजानी कैप तीन मैचों में दो विकेट है, वेन्यू पे भी एक मैच खेल चुकी है जिसमें बाईस रन प्लस एक विकेट इसने किया है। बाकी लास्ट सीजन नौ मैचों के अंदर एक सौ सतहत्तर रन बनाए थे, प्लस नौ विकेट भी निकाले थे, चौवालीस की औसत है क्योंकि बैटिंग थोड़ी सी नीचे आती है। बाकी इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहने वाली है। जेस जॉनसन की बात करते हैं, तीन मैच में तीन विकेट है और लास्ट सीजन नौ मैचों में नौ विकेट निकाले थे, प्लस सेवेंटी नाइन रन भी किए थे, तो ट्राई कर सकते हो। शिखा पांडे तीन मैचों में दो विकेट, वेन्यू पे दो मैच खेली जिसमें विकेटलेस रही है, तो ये देखते हुए आप शिखा पांडे की जगह टी साधु जो कि नई प्लेयर है, इंपॉर्टेंट आपके लिए बन सकते हो क्योंकि इंडिया भी अभी खेल रही है। यहाँ देखो लास्ट टाइम जो लास्ट ईयर का पूरा सीजन की बात हो रही है, नौ मैचों में दस विकेट इसने निकाले थे। राधा यादव दो मैचों में एक विकेट हो गई, लास्ट सीजन अच्छा नहीं रहा था भाई, नौ मैचों में केवल चार विकेट मिले, एज ए बॉलर तो कुछ खास परफॉर्मेंस है नहीं। ए रेडी सात मैचों में दो विकेट था लास्ट सीजन, बाकी पूनम पांडे को तीन ही मैच खेलने को मिले थे जिसमें एक विकेट इसने चटकाया था। बात करते हैं मेगा ग्रैंड लीग के लिए जो बेहतरीन पिक आपके लिए इस गेम में बन सकते हैं। देखो वुमेन्स क्रिकेट है ये, ठीक है, ध्यान में रखते हुए आपको टीमें बनानी है। क्या कि यहाँ पे आपको लोअर सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर दो या तीन ही अपनी टीम में रखने होंगे स्टार्टिंग के मैचों से। क्यों? क्योंकि जो स्टार प्लेयर है वो ऐसे हैं कि वो चलते ही हैं भाई हर मैच लगभग, तो रिस्क भी बता दिया कौन से प्लेयर है जो थोड़े से इनकंसिस्टेंट रहते हैं ना, उन पे रिस्क लेना। ऐसा नहीं कि आप हेली मैथ्यूज पे रिस्क लेने जाओगे तो भाई लॉस करा सकते हैं ये प्लेयर, क्योंकि ये आपको पता है सीजन के जितने मैच होने हैं उनमें लगभग 90% मैचों में चलने हैं, तो अपन को 90% मैच विन करने हैं, 10% की तरफ देखना ही नहीं है, ठीक है। यहाँ देखो मुंबई की तरफ से साइका इसाक, जय कालिता और अमनजीत कौर, ठीक है। दिल्ली की तरफ से जमीमा रोड्रिक्स, जेस जॉनसेना और टी साधु। भाई कंडीशन समझ लेना, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तभी इनमें से आपको प्लेयर चुनना आएगा सही से। यहाँ देखो अगर मुंबई की टीम पहले बॉलिंग करती है तो साइका हिसाब को ट्राई कर लेना, सेकंड में भी कर लेना, क्योंकि ये तो लास्ट सीजन की अच्छी विकेट इसने निकाले। बाकी अमनजीत कौर को आप ट्राई करना, खास करके बैट फर्स्ट में, सेकंड में मत करना, क्योंकि ये चेंज कर जाएंगे, आपके कोई काम की प्लेयर नहीं रहेगी, ये ध्यान से सुन लेना, ठीक है। फिर आप बोलोगे आपने प्लेयर बताया था, प्लेयर आया नहीं था, ठीक है। कंडीशन समझो, जितने प्लेयर लेने उतने लेने, एक्स्ट्रा जाओगे, एक्स्ट्रा रिस्क वुमेन में बिल्कुल भी नहीं चलेगा, ठीक है। बात करते हैं, अगर दिल्ली पहले खेलती है तो जमीमा रोड्रिक्स, जेस जॉनसन दोनों को लेना है, ठीक है। फिर आप साइका हिसाब को भी ट्राई कर सकते हो और तीसरा, यानी कि दो प्लेयर तो कम से कम चाहिए आपको, बाकी एक एक्स्ट्रा प्लेयर यानी तीन प्लेयर भी यहाँ से आने के चांसेस रहेंगे जिनका सिलेक्शन कम है। अब ट्राई किस प्रकार करते हो, भाटिया को रखना ही रखना है, यहाँ ध्यान से समझ लेना, टीम बनाने में काफी आसानी हो जाएगी आपको। मैक लेनिंग शेफाली वर्मा को रखा है, ठीक है, मैक लेनिंग को रखा है, शेफाली वर्मा पे रिस्क ले लिया, यहाँ ले लिया हरमनप्रीत कौर, दोनों ही भारतीय प्लेयर पे मैंने रिस्क लिया है, क्यों लिया है, क्योंकि इनकी फॉर्म थोड़ी सी डगमग चल रही है भाई पिछले उस टाइम से। हरमनप्रीत कौर, जमीमा रोड्रिक्स को यहाँ पे लिया है। Hayley Matthews, Brunt, Amelia Kerr, Johnson, Marizanne Kapp, यहाँ देखना भाई, Hayley, Brunt, Amelia Kerr, Marizanne Kapp, Just भाई इन ऑलराउंडर्स में अगर आप छोड़ो ना तो एक ही प्लेयर को छोड़ना वुमेन्स क्रिकेट में, ठीक है, क्योंकि ये चलेंगे लगभग। तो आपके लिए टीम देखो कितनी आसान है, पांच प्लेयर ये रहा, छठा प्लेयर ये रहा, ओपनर में से आपको ये रखना है सात प्लेयर। और अब बात करते हैं बॉलिंग की, सोफिया इस्माइली, टी साधु को रखा है, यहाँ मैंने पूजा वस्त्राकर, साइका इसाक और टी साधु को रखा है। आप चाहो तो इसकी जगह किसी एक्स्ट्रा बैटर को अपनी टीम में रख सकते हो। अब बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो भाई हैली मैथ्यूज और ब्रंट बहुत ही शानदार ऑप्शन है। बात कर लेता हूं, ये ट्रायंगल जो बन रहा है, कैप्टन यहीं से आने वाला है, ज्यादा इधर उधर भागने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बाकी बात करें इनकी, तो इनकी तरफ से मरजान की अच्छा ऑप्शन है, मैक लेनिंग जो कि अच्छी बैटिंग कर सकती है, तो इन्हीं में से आपको कैप्टन वाइस कैप्टन घुमाना है। तो दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।